Hello dear friends, welcome back to Soumen Nath YouTube channel. चलिए जल्दी जल्दी डिस्कशन कर लेते हैं। देखिए आज का जो टॉपिक है, ये टॉपिक आप लोगों को अभी भनक शायद लग चुका है कि फरवरी थर्ड में मीटिंग है एजुकेशनल जो बोर्ड्स और काउंसिल है उसके साथ हमारे जो एजुकेशन मिनिस्टर है पार्थ चट्टोपाध्याय उनका। और किस लिए है? क्योंकि स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ जो है सारे खोलने हैं। कब खोलने हैं? फरवरी महीने में खोलने के बारे में बात कर रहे हैं। और ये कहाँ से आया प्लान? क्योंकि जो मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है उसने परमिशन दे दी है WestBengal गवर्नमेंट और बाकी सारे स्टेट गवर्नमेंट को कि आप लोग अपने प्रोसीजर यानी कि स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जो है उसके चलते खोल सकते हैं। तो चलिए ये जो मीटिंग होने वाला है इसमें मीटिंग करने के बाद क्या-क्या रिजल्ट यानी कि किस-किस बारे में डिस्कशन होगा और क्या रिजल्ट निकल के आ सकता है इसके बारे में थोड़ा बात कर लेते हैं। देखिए ये आज ही के दिन आया हुआ है, मैं आपको जूम करते दिखाता हूँ। रात को नौ बज के, अ, ट्वेंटी यानी कि तेईस मिनट पे ये आया हुआ है। अभी उनतीस जनवरी है ये आज का। और इसमें देखिए ये बताया जा रहा है कि कोलकाता के जितने सारे यानी कि WestBengal के जितने सारे स्कूल COLLEGES और UNIVERSITIES हैं, expecting a government decision on reopening of campuses in the first week of February. आपको सभी को पता है, लेकिन खास क्या है? खास ये है कि West Bengal higher education council has called third February ये स्टेट यूनिवर्सिटी वाइस चांसलर, जैसे मैंने प्रीवियस वीडियो में कहा था, और वीसी काउंसिल जो है सभी ये मीटिंग अटेंड करेंगे। इसका मतलब जितने सारे बोर्ड्स हैं, प्राइमरी बोर्ड, सेकेंडरी बोर्ड, इसके अलावा वीसी काउंसिल और जितने सारे ये अथॉरिटीज़ है मदरसा का, सभी का इसमें बैठेंगे एक साथ और बैठ के एक डिसीजन लेंगे कि कब REOPENING होगा। तो चलिए पहले बात करते हैं कि डिसीजन क्या लेने वाले हैं। डिसीजन लेने वाले हैं कि कैंपस कब Reopen होगा, ठीक है। तो ये लोग कह रहे हैं कि कैंपस अगर Reopen करना है तो फरवरी महीने में कैंपस अगर Reopen हो जाता है तो बहुत बढ़िया है, और, अ, फर्स्ट वीक से ही इस कैंपस Reopen करने के बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन अभी सवाल या, अ, प्रश्न ये आ रहा है कि अगर आप तीन तारीख को वो मीटिंग कर रहे हैं और उसके बाद डिसीजन आता है तो फिर फर्स्ट वीक तो यूं ही निकल जाता है, तो कैसे फिर फर्स्ट वीक, अ, में आप लोग चालू करेंगे, या कि एक दिन या दो दिन या फिर एक दिन ही शायद मिलेगा आपको। तो ठीक है, चलिए फिर भी मान लेते हैं कि फर्स्ट वीक में आप लोग स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे हैं। तो उसके अलावा जो है, जो सेकंड पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जो हॉस्टल्स है वो अभी बंद पड़ा हुआ है, तो हॉस्टल्स को पहले ओपन करना पड़ेगा। तो सैनिटाइजेशन प्रक्रिया जो था वो चल रहा था और सैनिटाइजेशन प्रक्रिया चलते चलते देखिए इसके चलते एक बात मैं आप लोगों को साफ कर देता हूँ कि फिर से अगर एक बार सैनिटाइजेशन हो जाता तो बहुत बढ़िया है, लेकिन उसमें अगर कंप्लीट हो चुका है तो ठीक है, क्योंकि एक बड़ा जो अंश होता है स्टूडेंट्स लोगों का वो हॉस्टल में रह के पढ़ाई लिखाई करते हैं और या फिर पीजी में रहते हैं। तो फिर जो पीजी में रहते हैं उसके अलग अलग है उन लोगों का, लेकिन जो लोग हॉस्टल में रह के पढ़ाई करते हैं जैसे कि रिसर्च कॉलेज होते हैं और under graduate post post graduate level के जो स्टूडेंट्स होते हैं उन लोगों के लिए ये होना बहुत ही ज़रूरी है। तो हड़बड़ी में सैनिटाइजेशन अच्छा होना चाहिए क्योंकि ये उन लोगों का लाइफ का सवाल है। अभी जो इसके अलावा जो तीसरा जो चीज़ लग रहा है कि डिस्कशन होने वाला है वो है कि कैसे ये जो आ, ये जो ऑफलाइन ऑनलाइन मोड का जो चल रहा है अभी तक इसका कैसे होगा, क्योंकि देखिए many VC university VC said individual universities might be granted the autonomy to decide on phased REOPENING, यानी कि Reopen होगा लेकिन फेज में होगा। फेज में कैसे, ये जैसे कि समझ लीजिए एक कोई बैच में होता हो सकता है उसका, या तो फिर ऑड इवन नंबर करके जैसे कि दिल्ली में गाड़ी चलता है वैसे हो सकता है, तो ऐसे करके, या फिर यूजी का पहले स्टार्ट हुआ एक डिपार्टमेंट का फिर दूसरा डिपार्टमेंट का, ऐसे करके करके ये लोग पीजी तक जाएंगे। तो फिर जहाँ पे स्टूडेंट्स कम है वहाँ पे पहले चालू होगा, जहाँ पे स्टूडेंट्स ज़्यादा है वहाँ पे भी चालू हो सकता है, लेकिन उसको फेज मैनर में करना पड़ेगा। यहाँ पे जादवपुर यूनिवर्सिटी में आ, क्या कहा है कि उसने सैनिटाइजेशन कर लिए है अपना सारा एडमिनिस्ट्रेटिव बिल्डिंग और बाकी जो सारा स्टेक होल्डर्स थे सभी सभी ये जो लाइब्रेरी, लैब्स, हॉस्टल एटसेट्रा। तो यहाँ पे देखिए लाइब्रेरी और एक बहुत इंपॉर्टेंट जो प्लेस यहाँ पे रखता है, क्योंकि लाइब्रेरी में बहुत सारा स्टूडेंट्स जो हैं जिन लोगों का पास ऑनलाइन का साधन नहीं है, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं भैया अभी भी जिन लोगों के पास साधन नहीं होता है तो लाइब्रेरी में जाके पढ़ाई करते हैं, और इन लोगों के लिए भी ये जो है सैनिटाइजेशन की बात है तो ये भी सैनिटाइजेशन अच्छी तरह से होना चाहिए। तो इसके अलावा और जो है senior Calcutta University official said campus had been had been sanitized, CU has opened labs for its PG science students. तो पीजी के लिए आप लोग ओपन कर चुके हैं, ये तो आ, बोल रहे हैं आप लोग। We are awaiting a government order after which we can allow PG students to attend all classes on campuses. ठीक है, तो आप लोग कैंपस में आने देंगे स्टूडेंट्स को, पीजी स्टूडेंट्स को, लेकिन अंडर ग्रेजुएट जो जितने सारे COLLEGES हैं वहाँ पे क्या होगा इसके लिए एक डिसीजन पेंडिंग है। तो देखिए पीजी स्टूडेंट्स हम लोग जानते हैं कि कलकत्ता यूनिवर्सिटी और जितने सारे यूनिवर्सिटी है वहाँ पे अटैच रहते हैं, और कुछ कुछ कॉलेज में है जहाँ पे पीजी पढ़ाते हैं। तो कॉलेज जो है जहाँ पे पीजी और यूजी होते हैं उसको भी अच्छी तरह से सैनिटाइजेशन करना पड़ेगा। Now we are waiting for the sanction to reopen the campuses for UG students also, said uh, Shiuli Sarkar, principal at Lady Brabourne College. CU has announced that odd semester exam can be held from March 8 to PG and UG. ये कहा जा रहा है अभी तक, लेकिन मीटिंग में क्या निकल के आएगा ये अभी कुछ भी पता नहीं है। We expect at least that students will be allowed to take practical exams in lab. So देखिए अगर प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन लैब में होगा ये तो जाहिर है, लेकिन ऑनलाइन में पढ़ाई लिखाई हुआ है तो शायद ऑनलाइन में ही एग्जाम हो कलकत्ता यूनिवर्सिटी का भी। अगर देखते हैं इसमें क्या नया जो डिस्कशन होता है उसमें ये निकल रहा, निकल के आता है। तो चलिए, सभी कुछ ये स्पेकुलेशन है और ये स्पेकुलेशन तभी, अ, जाके कंप्लीट होगा जब, अ, जो मीटिंग है थर्ड फरवरी को, उस मीटिंग का रिजल्ट जो आएगा उसके ऊपर सारा कुछ डिपेंड कर रहा है। तो मेरा जो आप लोगों को इन्फॉर्म करना था कर दिया। तो चलिए with this I come to an end. अगर और एक रिक्वेस्ट है, अगर मेरा चैनल आपको अच्छा लगता है तो don't forget to subscribe, like, share, comment. Thank you, thank you very much.